दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Tata Steel के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि 15 March के दिन यहां पे stock bonus, stock split and dividend देने जा रहे हैं। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Auto Riders International Limited. Auto Riders International का जो शेयर प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 34 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कहीं ना कहीं पेनी स्टॉक के कैटेगरी में आ जाता है। बाकी कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है 0.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 50 पैसे यानी कि 50 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो 15 March की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Gujarat Ambuja Exports Limited. Gujarat Ambuja Exports का जो शेयर प्राइस है 390 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है 1:1 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो आपको उतने ही शेयर्स का बोनस दिया जाएगा। तो आपके पास में जितने भी शेयर्स होंगे वो ऑटोमेटिकली सबके सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस बोनस को भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि 15 March की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है IIFL securities. IIFL securities का जो शेयर प्राइस है 132 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे इंटरम डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 3 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 3 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि 15 March की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है India Gelatin and Chemicals Limited. India Gelatin and Chemicals का जो शेयर प्राइस है 427 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे इंटरम डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 10 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 10 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी ex date record date same day की रहने वाली है, यानी कि 15 March की। एक बारी दोबारा से आपको याद दिला दूं, इनमें से जितने भी शेयर्स को मैं कवर कर रहा हूं, जिस भी कंपनी के शेयर को आपको परचेस करना हुआ ताकि यहां पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि 15 March से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। तो 14 March का डे आपके पास में लास्ट चांस रहने वाला है इन सभी के सभी शेयर्स को परचेस करने के लिए, ताकि यहां पे आपको इसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ISMT। ISMT limited का जो शेयर प्राइस है 97 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.50 रुपीस का।
आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 50 पैसे यानी कि 50 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। Ex date record date same day की रहेगी, यानी कि 15 March की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Kirloskar Ferrous Industries Limited. Kirloskar Ferrous Industries का जो शेयर प्राइस है 550 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 3 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 3 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि 15 March की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है MK proteins limited. MK proteins का जो शेयर प्राइस है 45 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। जी हाँ, एक पेनी स्टॉक की कैटेगरी में इसे काउंट किया जाता है। बाकी कंपनी ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है 2:1 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको 2 शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो 3 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 2 शेयर्स का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि 15 March की। अब यहाँ पे बोनस रेशियो तो काफी ज्यादा अच्छा है, काफी ज्यादा अट्रैक्टिव रेशियो अनाउंस किया गया है। बट एक चीज का खास ध्यान रखिए, एमके प्रोटीन्स जो कंपनी है एक कह सकते हैं काफी छोटी कंपनी है एंड ये एक पेनी स्टॉक है, तो यहाँ पे आप जो भी इन्वेस्ट करेंगे वो काफी ज्यादा रिस्की होगा। तो प्लीज यहाँ पे बोनस के लालच में आकर के इस कंपनी के अंदर में इन्वेस्ट मत कीजिएगा। मैं अपना पर्सनल ओपिनियन आपके साथ में शेयर कर रहा हूं, बाकी मेरे को क्या फर्क पड़ेगा आप इन्वेस्ट करें ना करें, इसलिए एक पर्सनल ओपिनियन मैं अपनी तरफ से शेयर कर देता हूं। इस कंपनी के शेयर को आप अवॉइड कीजिए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है SBI life insurance company limited. SBI life insurance company का जो शेयर प्राइस है 1500 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड SBI life insurance ने जो है आज 10 March के दिन बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी थी एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस था वो डिविडेंड को लेकर के रहने वाला है। अभी तक कंपनी की तरफ से कोई भी डिविडेंड अनाउंसमेंट नहीं आया है। आज कंपनी जब भी डिविडेंड अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। बाय the way आज 10 March के दिन कंपनी जो भी डिविडेंड अनाउंस करेगी उसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट कंपनी ने ऑलरेडी एडवांस में ही अनाउंस कर दी है। एक्स डेट रहेगी 15 March की एंड वही जो रिकॉर्ड डेट रहेगी वो रहेगी 16 March की। जैसे कि मैंने बताया अभी तक डिविडेंड अनाउंसमेंट तो नहीं आया है, बट जो भी डिविडेंड आज अनाउंस होता है अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको SBI life insurance company के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि 15 March से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Waaree renewable technologies. Waaree renewable technologies का जो शेयर प्राइस है 7,445 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है 2:10 के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के 2 शेयर्स हैं तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 5-5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि 15 March की। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata steel limited. Tata steel का जो शेयर प्राइस है 155 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड Tata Steel की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे LKP securities करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड LKP securities ने जो है Tata Steel के ऊपर बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 180 रुपीस का दिया है। तो लगभग 155 रुपए से लेकर के 180 रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे LKP securities expect करके चल रहा है Tata Steel के शेयर के अंदर में। अब इस बात में कोई शक नहीं है, फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी स्ट्रॉन्ग कंपनी है। साथ ही साथ में ये जो शेयर है अभी एक अच्छे खासे अप ट्रेंड के अंदर में मूव हो रहा है। प्लस टाटा ग्रुप की one of the most valuable companies में से एक है एंड साथ ही साथ में जहां पे टाटा का नाम जुड़ जाता है ट्रस्ट ऑटोमेटिकली बिल्ड हो जाता है। तो ये जो 180 रुपीस का टारगेट है काफी हाई चांसेस रहेंगे शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म के अंदर में ये टारगेट आपको अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए। तो अगर आप लोग चाहें Tata Steel के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं विद 180 रुपीस का टारगेट इन शॉर्ट टर्म। और Tata Steel के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि 15 March से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.